नमस्कार, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। आज आपको कैलेश तंत्र के बारे में हम बताएंगे। यह एक ऐसी सिद्धि है, अगर आप इसे सिद्ध कर लेते हैं तो जो भी मनोकामनाएं आपकी हैं उस मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। मनुष्य की क्या मनोकामनाएं होती हैं? वस्त्र उसके पास रहे, संसाधन रहे, पैसा रहे, समाज रहे, यही सब कामनाएं होती हैं। तो यह सब जो कामना है, यह सब कामना की पूर्ति हो जाएगी। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। हमारा संपर्क सूत्र डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम डाल देंगे, डिस्क्रिप्शन डाल देंगे, आप संपर्क कर लीजिए और हम आपको साधना प्रोवाइड करा देंगे व्हाट्सएप पर। अगर आप अपना जन्म कुंडली हमें दिखाना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप पे अपना नाम, अपनी जन्मतिथि, अपनी एक फ़ोटो हमें भेज दीजिए। हम आपका जो है जन्म जो कुंडली है उसको बना भी देंगे और जन्म कुंडली का विश्लेषण भी कर देंगे। चलिए अब आपको बताते हैं कैलेश तंत्र के विषय में। मैंने एक स्क्रीनशॉट यहाँ पर लगा भी दिया है थंबनेल के रूप में। कैलेश तंत्र में लिखा हुआ है, कैलेश भैरवी सिद्धि हो जाने पर साधक को वस्त्र आभूषण, अन्न, धन और उत्तम आवास यदि सहज ही सुलभ हो जाते हैं। इसके अलावा साधक जीवन भर देवी की कृपा बनी रहती है। यानी जो साधक होता है, साधक पर देवी कृपा जीवन भर बनी रहती है। इस देवी का निम्नलिखित मंत्र नीचे यहाँ लिखा हुआ है ओम करके। मंत्र मैं यहाँ पढ़ूंगा नहीं, क्योंकि कुछ मंत्र होते हैं जो गुप्त होते हैं, उनको मंत्र पढ़ा नहीं जाता है। जब आप हमसे दीक्षा लोगे तब मैं आपको इस मंत्र की दीक्षा पढ़ करके बता दूंगा। फिर आते हैं नीचे, क्या शास्त्र में महापुरुष क्या लिखते हैं। उपयुक्त मंत्र की जप संख्या निश्चित नहीं है। जब तक देवी सिद्ध ना हो जाए तब तक साधक को लगातार जप करते रहना चाहिए। एक बार जप के आरंभ हो जाने पर बीच में रोका नहीं जा सकता। इस कार्य में कई दिन, कई सप्ताह और कई माह भी लग सकते हैं। यदि आप में इतनी समर्थ ना हो तब भी यह साधना आरंभ करें, अन्यथा नहीं। यानी इनका कहना है कि इस मंत्र की जो सिद्धि है कोई इसका निश्चित समय नहीं है। यानी ये जो है प्रैक्टिकल नहीं किया गया है कि कितने मंत्र में देवी की कृपा प्राप्त होती है। कुछ सप्ताह भी लग सकता है, कुछ माह भी लग सकते हैं, कई माह भी लग सकते हैं। अगर आपके अंदर समर्थ ना हो तो इस साधना को प्रारंभ ना करें, यानी सलाह यहाँ ये दी जाती है। परंतु अगर आपको निश्चित ही निश्चित अगर आप परेशान हैं तो फिर एक समय सीमा बना लीजिए, क्योंकि मनुष्य क्या नहीं कर सकता है। मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। मनुष्य में वो शक्ति है कि वह कल्पना के भी पार जा सकता है, लेकिन अपने शक्तियों को जगाना पड़ता है।
तो आप कर सकते हैं। मेरी सलाह है कि आप पंद्रह दिन का समय निकालें, पंद्रह दिन की यह साधना रखें और अपने भोजन पर प्रतिबंध करें, अर्थात दिन में एक बार भोजन लें, हल्का भोजन लें, लहसुन प्याज ना लें, गरिष्ठ भोजन ना लें, हल्का भोजन करें और शाम के समय उपवास करें। रात्रिकाल एक कमरे यानी एक कक्ष का चयन कर लें, वहाँ पर धूप दीप नैवेद्य से देवी की पूजा करें और इस मंत्र को भोजपात पर लेकर के सामने रख लें और इस मंत्र का आप कम से कम सौ माला प्रतिदिन पंद्रह दिनों तक करें, अर्थात डेढ़ लाख मंत्र का जप करें। डेढ़ लाख मंत्र का जप कर जब आपका पूर्ण हो जाए तो शाकिल्या से आम की समिधा में ज़्यादा नहीं तो एक हज़ार मंत्र से हवन करें। इससे क्या होगा, देवी की जो कृपा है निश्चित ही निश्चित आप पर होगी, इसमें किसी प्रकार का संशय नहीं है। और जो भी मनोकामनाएं आप के हैं वह यह देवी पूर्ण कर देगी।